आइए छोटी दुआ करते हैं और बाद में हम इसकी शुरुआत करते हैं। जीवित और प्यारे महान परमेश्वर पिता, हम आपका धन्यवाद करते हैं। आपने फिर से यह अनुग्रह दिया है, मौका दिया है कि आपकी बातों का हम अभ्यास कर सके पिता, आपकी योजनाओं के बारे में हम अध्ययन कर सके पिता। प्रभु सच में आप कितने बड़े विशाल और जिसको कई बार मनुष्य समझ ना पाए ऐसे अद्भुत योजनाएँ आप रखते हो परमेश्वर। और प्रभु आप युगों से प्रभु प्रारंभ से जो आज हो रहा है बोलते आए हो परमेश्वर। आपके नबियों के द्वारा आप बहुत कुछ बोल चुके हो परमेश्वर कि यह अंतिम समय में क्या होने वाला है प्रभु। और प्रभु हम धन्यवाद करते हैं कि उन अंतिम बातों की प्रभु सूचना, उसके बारे में ज्ञान और अध्ययन करने का आपने हमें अनुग्रह दिया पिता। उसके, उसकी सूचनाओं को पाने का आपने अनुग्रह दिया है हमें इस समय में। हम धन्यवाद करते परमेश्वर, आभारी है परमेश्वर उस ज्ञान के, बुद्धि के, आत्मा के लिए, समझ के आत्मा के लिए जो हरदम हमारी सहायता करता है। प्रभु पवित्र आत्मा जो हमारा सहायक है, जो हमें परमेश्वर की बातों को समझाता है। प्रभु जी हम आभारी है आपके कि आप हमारे साथ न हो तो हम ये समझ ना सके, पर आप हमारे साथ रहकर ये सब बातें हमें समझाते हो। आपने हमें अनाथ नहीं छोड़ा है, वो सहायक हमें दिया है जो हमें सर्व सत्य में ले चलता है। प्रभु धन्यवाद करते हैं। आज के इस अभ्यास को भी हम आपके चरणों में समर्पित करते पिता। आर्मागेडन की इस लड़ाई के बारे में जो भी हम समझ पा रहे प्रभु हम प्रार्थना करते आज बाकी की समझ को भी हम आपकी तरफ से प्राप्त करें प्रभु, और हम आशीषित हो पाए, ऐसा होने दे पिता। हर एक को आप समझ दे, ज्ञान दे और पवित्र आत्मा सहायता करे। यीशु का लहू हम हर एक पर, इस पूरे टेक्निकल पूरे सिस्टम पर, नेटवर्क पर, डेटा पर, सब पर हम यीशु का लहू लेते हैं। शैतान की युक्तियों को जो इसके विरोध में है हम यीशु के नाम में उसको निष्फल घोषित करते हैं। तो प्रभु यीशु के बड़े नाम में हम हर एक के जहां भी जो लोग जुड़े हैं वहां पर स्वतंत्रता जाहिर करते हैं। प्रभु धन्यवाद करते हैं इस समय के लिए पिता। यीशु मसीह के बड़े पवित्र नाम में हमारी ये दुआ आपके पास लाते हैं, इसे कबूल करे प्रभु जी, यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन आमीन। तो यरूशलेम पूरा घेर चुका है, इज़राइल यहाँ पर घेराबंदी की गई है फिर से यहाँ पर, और।
लिखा है कि बाइबल में लिखा है कि पृथ्वी पर की सब जातियां और जो राजा है उनकी सेनाएं, जो लोग एंटी क्राइस्ट नहीं, ख्रिस्त विरोधी के साथ जुड़े हुए लोग हैं, नहीं, वो सेनाएं मतलब मसीह विरोधी की सेनाएं यहाँ पर आ धमकी है। और मतलब बस ये चरण, अब ये समय वो सात साल का विपत्ति काल पूरा होने का समय है। बस आखिरी चरण में हम पहुंच चुके हैं tribulation के। और इस चरण में दो घटनाएं हैं। पहली घटनाएं है बैटल ऑफ आर्मागेडन और दूसरी घटना है यीशु मसीह का दूसरा आगमन, है ना। तो ये दोनों घटनाएं साथ साथ हो रही है। हम इसको थोड़ा गहराई से आज हम समझने का प्रयास करेंगे। इसका वर्णन हम देखें तो उन्नीसवां अध्याय प्रकाशित वाक्य का, और सोलहवें अध्याय के बाद सीधा उन्नीसवां अध्याय इसके साथ जोड़ता है, इस घटना के साथ। किस घटना के साथ? तो हरमगिदोन की लड़ाई के साथ। बीच में जो दो अध्याय है, सत्रहवां और अठारहवां अध्याय, नहीं, ये दोनों अध्याय उस बेबीलोन के बारे में है और उस वेश्या के बारे में, नहीं। तो वो उनके ऊपर परमेश्वर अपना न्याय कैस, किस प्रकार से जाहिर करता है, नहीं, तो ये बातें उसमें जुड़ी हुई है। पर सोलहवें अध्याय के साथ ये उन्नीसवां अध्याय बिल्कुल सीधा जुड़ा हुआ है। और यहाँ पर आ, हम सीधी लड़ाई की ओर गौर करें तो स्वर्ग में भी कुछ तैयारियां उन्नीसवें अध्याय में होती है। तो एक से दस आयत में वो बातें लिखी हुई है, पर हम सीधा ग्यारहवें आयत से इसमें आगे देखेंगे जिसमें इस लड़ाई के बारे में पूरा वर्णन किया गया है। तो प्रकाशित वाक्य उन्नीस और ग्यारह से इक्कीस हम पढ़ेंगे। आपके सामने स्लाइड ओपन है, वहां पर आप पढ़ सकते हो। फिर मैंने स्वर्ग को खुला हुआ देखा और देखता हूं कि एक श्वेत घोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्य और सत्य कहलाता है, और वह धर्म के साथ न्याय और लड़ाई करता है। उसकी आंखें आग की ज्वाला है और उसके सिर पर बहुत से राजमुकुट है और उसका एक नाम लिखा है जिस उसको छोड़, जिसे उसको छोड़ और कोई नहीं जानता, और वह लोहू से छिड़का हुआ वस्त्र पहने है और उसका नाम परमेश्वर का वचन है। और स्वर्ग की सेना श्वेत घोड़ों पर सवार और श्वेत और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछे पीछे है। मैं शब्द दोहराता हूं, उसके पीछे पीछे है। और जाति जाति को मारने के लिए उसके मुंह से एक चोखी तलवार निकलती है और वह लोहे का राजदंड लिए हुए उन पर राज करेगा। अब ये राज करेगा लोहे का राजदंड लिए हुए, वो मिलेनियम की बात आ जाएगी, पर यहाँ पर वो बात यहाँ लिखी हुई है। मिलेनियम मतलब हजार वर्ष का राज्य।
और वह सर्वशक्तिमान परमेश्वर के भयानक प्रकोप की जल जलाहट की मदिरा के कुंड में दाख रौंदेगा। लिखा है आगे सोलहवीं आयत, और उसके वस्त्र और जांघ पर यह नाम लिखा है, राजाओं का राजा और प्रभुओं का प्रभु। हालेलुया। सत्रहवीं आयत, फिर मैंने एक स्वर्गदूत को सूर्य पर खड़े हुए देखा और उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब पक्षियों से कहा, आओ परमेश्वर की बड़ी बियारी, मतलब बियारी मतलब भोजन, के पीछे लिए इकट्ठे हो जाओ, जिससे तुम राजाओं का मांस और सरदारों का मांस और शक्तिमान पुरुषों का मांस और घोड़ों का और उनके सवारों का मांस और क्या स्वतंत्र क्या दास क्या छोटे क्या बड़े सब लोगों का मांस खाओ। फिर मैंने उस पशु और पृथ्वी के राजाओं और उनकी सेनाओं को उस घोड़े के सवार और उसकी सेना से लड़ने के लिए इकट्ठे देखा। अब आप समझ गए, यहाँ इकट्ठे देखा, यहाँ पर इकट्ठे हैं और ये सब बातें हो रही है। जो लड़ाई लड़ने आ रहा है वो यीशु मसीह और उसकी सेना, उसका वर्णन ग्यारह से सत्रह आयत में है, सत्रह अठारह आयत में। और उन्नीसवें आयत में यहाँ पर जो सेना पृथ्वी पर खड़ी है वो बताई गई है। बीसवीं आयत में लिखा है, और वह पशु और उसके साथ वह झूठा भविष्यवक्ता पकड़ा गया, जिसने उसके सामने ऐसे चिन्ह दिखाए थे जिनके द्वारा उसने उनको भरमाया, जिन्होंने उससे पशु की छाप ली थी और उसकी मूर्त की पूजा करते थे। ये दोनों मतलब पशु और वह झूठा भविष्यवक्ता दोनों इस लड़ाई के अंत में नहीं क्या होने वाला, इन दोनों को क्या किया गया, क्या लिखा है वहां पर, आग की झील में जो गंधक से जलती है डाले गए। और शेष लोग, बाकी के लोग उस घोड़े सवार की तलवार से जो उसके मुंह से निकलती थी मार डाले गए, और सब सब पड़ी उनके मांस से तृप्त हो गए। सब पक्षी, सॉरी ये यहाँ पर लिखने में मिस्टेक है, सब पक्षी उनके मांस से तृप्त हो गए। यहाँ पर जो बात लिखी है आ, उसके आधार पर हम समझने का प्रयास करेंगे। यीशु मसीह को क्या पृथ्वी पर लड़ाई लड़नी पड़ेगी क्या? ये आपको क्या लगता है? क्या आपको ये लगता है कि उनके साथ जो सेना आ रही है उनको लड़ाई, मतलब जैसे इस संसार में दो सेना आमने सामने लड़ती, क्या ये लड़ाई वैसी लड़ाई होगी क्या? देखिए यहाँ इसको समझने का प्रयास कीजिए। इज़राइल एक तरफ तो आ, एंटीक्राइस्ट उसके साथ की जो सेना है वो उत्तर के राजा, दक्षिण के राजा और पूर्व के राजा, ये सब इकट्ठे हुए उनके साथ, एंटीक्राइस्ट के साथ। और एक तरफ इनका मोर्चा है, नहीं, और दूसरी तरफ इजराइल भी अपना प्रयास कर रहा है, मतलब वो भी लड़ाई लड़ रहे होंगे, है ना, ये बात साफ है। वहां पर वो भी हाथ पर हाथ धरे बैठे नहीं होंगे। और यहाँ पर कुछ हद तक ये लड़ाई आगे बढ़ती है, जहां पर मतलब अब आगे वचन में पढ़ेंगे कि मानो इजराइल के हाथ से सब निकलने वाला है। और उस समय में नहीं आ, कुछ बातें, कुछ घटनाएं घटती है, वो हम आगे देखेंगे। तो हम इस अभ्यास में आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर आखिरी आयत में जो लिखा है कि यीशु मसीह को वहां तलवार लेकर लोगों के साथ लड़ना नहीं पड़ेगा पड़ेगा पर लिखा है कि उस घोड़े के सवार की तलवार से जो उसके मुंह से निकलती थी, मतलब उसके मुंह से चोखी तलवार निकलती थी। पंद्रहवीं आयत में लिखा है जाति जाति को मारने के लिए उसके मुंह से एक चोखी तलवार निकलती है, है ना। मतलब उनके मुंह से, मुंह के शब्दों से, है ना, उनके मुंह के शब्दों से। आपको पता हो तो एलिशा जब उसके विरुद्ध में अराम का राजा आया बहुत सारे सेनाओं को लेकर, नहीं तो उन सवा उ, उन सेना को इसने एक शब्द से, एलिशा ने क्या बोला था, अंधे हो जाए ये लोग, तो वो लोग अंधे हो गए थे। ये तो प्रभु के नबी थे जिनको ये अधिकार था, पर जो खुद जो खुद वर्ड ऑफ गॉड है, जो खुद वचन है, जो खुद शब्द है, वो यीशु एक शब्द से जो सृष्टि का निर्माण कर सकता है, वो अपने शब्दों से नहीं यहाँ पर अपने अधिकार को जारी करेगा प्यार, अपने न्याय शासन को जारी करेगा। और इसलिए यहाँ पर यह शब्द लिखा है कि उसके मुंह से जो तलवार निकलती है, और उसके शब्द के लिए क्या आ, आ, शब्द लिखा है, उसके वचन के लिए क्या शब्द लिखा है इफिसियों छठे अध्याय में उन आत्मिक हथियारों के लिए उसका वचन क्या है, आत्मा की तलवार, है ना। तो मतलब ये बात है कि उनका शब्द एक तलवार के समान है, और यहाँ पर वही बात लिखी है कि उनके मुंह से जो एक चोखी तलवार निकलती है उससे जाति जाति के लोगों को मारने के लिए है वो। और ये सब बातें यहाँ पर है। आगे बढ़ते हैं। इस हरमगिदोन की लड़ाई को कुछ अलग अलग शब्द भी दिए गए हैं बाइबल में। यहोवा के, जैसे कि योएल में लिखा है, यहोवा के उस बड़े और भयानक दिन, यहोवा का वो बड़ा और भयानक दिन। प्रभ, दूसरा है प्रभु का महान और प्रसिद्ध दिन, प्रकाशित वाक्य सॉरी प्रेरितों के काम दो और बीस में ये लिखिए लिखा है। प्रकाशित वाक्य सोलह सोलह में लिखा है सर्वशक्तिमान परमेश्वर के उस बड़े दिन की लड़ाई, इसको ये भी बोला गया है। मलाखी के पुस्तक में चार और एक से चार में इसको धधकते भट्ठे का सा दिन बोला गया है।
प्रकाशित वाक्य छह और सत्रह में इसको मेमने के प्रकोप का दिन बोला गया है। और हम इसको समझने का प्रयास करना चाहते हैं आज हरमगिदोन की इस लड़ाई को, ये किस प्रकार लड़ी जाएगी। ये लड़ाई सिर्फ एक ही लड़ाई नहीं है प्यारो, ये बात हमें समझनी है। ये सिर्फ एक ही लड़ाई या एक ही घटना नहीं है, पर इसके कई एस्पेक्ट्स मतलब पहलू है। आ, और इसके साथ यीशु मसीह का दूसरा आगमन भी है, मतलब ये उनके आगमन की पूरी प्रक्रिया भी इसमें जुड़ी हुई है। तो अलग-अलग चरण है इसमें, पहला चरण, दूसरा चरण, ऐसे अलग-अलग चरण है, अलग-अलग प्रोसेस, अलग-अलग पहलू है। उसमें कुछ पहलू में यीशु मसीह कहीं पर है, कुछ पहलू में यीशु मसीह कहीं और है, तो उसको हम समझने का प्रयास करेंगे। ये लड़ाई पूरे विशाल जमीन पर के भूभाग पर लड़ी जाएगी। उत्तर में मेगिडो की तराई से हम देखें, मेगिडो की तराई से लेकर यरूशलेम होकर दक्षिण में हम जाए तो एदोम तक, और बाद में यहोशापात की तराई में ये समाप्त हो जाएगा। और आखिर में एंटी क्राइस्ट को नहीं, यीशु मसीह उनके आगमन के प्रभाव से ही उनको खत्म कर डालेंगे। अब यहाँ पर पहला चरण, उसके जो एस्पेक्ट्स है उसमें पहले चरण की ओर हम ध्यान ले जाएँगे। प्रकाशित वाक्य 16 और 16 आप पढ़ोगे, प्रकाशित वाक्य 16 और 16 यहाँ पर लिखा हुआ है, उन्होंने उनको मतलब उन राजाओं को, उन्होंने मतलब वो कौन, जो ड्रैगन मतलब वो शैतान, एंटीक्राइस्ट और झूठा भविष्यवक्ता, इन तीनों के मुंह से जो मेंढकों के रूप में दुष्ट आत्माएं निकली थी, उन्होंने पूरे विश्व में जाकर क्या किया है, लोगों को भड़काया, उन राजाओं को और उनकी सेनाओं को यहाँ पर लाया है। नहीं, ये कोई एक दिन की प्रक्रिया नहीं है कि वो दुष्ट आत्मा गए और आ गए, नहीं, ऐसा नहीं है। इसके लिए बहुत सारी घटनाएं घटी होगी इस संसार में, तब जाके ये राजा तैयार होंगे, सहमत हुए होंगे और यहाँ पर आए हुए होंगे। और दूसरी एक बात यहाँ पर ये होगी कि एंटी क्राइस्ट का साम्राज्य होगा, पूरी दुनिया उसके साथ सहमत होगी, उसके साथ जुड़ी हुई होगी, और साढ़े तीन साल में जब एंटी क्राइस्ट का असली चेहरा बाहर आएगा, तब इज़राइल के जो इज़राइल तब जब तक उसके फेवर में था उस समय तक, पर उसके बाद में जब उसका असली चेहरा सामने आना आ, आ जाता है, तब इज़राइल के विरोध में यह राजा हो जाता है, मतलब एंटी क्राइस्ट हो जाता है। तो मतलब एंटी क्राइस्ट के फेवर में जितने लोग हैं वो भी इज़राइल के विरोध में हो जाएंगे, मतलब ऑटोमेटिकली दूसरे सारे राज्य, सारे राजा इसके फेवर में आ जाएंगे, मतलब इज़राइल के विरोध में हो जाएंगे, है ना। तो ये दुष्ट आत्माएं जो निकले इनको इकट्ठा करके ये विपत्ति काल के अंतिम समय में इनके सामने यहाँ पर लाकर इकट्ठा करती है। और ये जो पहला चरण है हर-मगिदोन की लड़ाई का, वो है गैदरिंग पॉइंट, मतलब इकट्ठा होने का स्थान। ये वो तराई है, आपके सामने वो पिक्चर है जिसमें आप देख सकते हो, उस तराई में, उस मैदान में ये इकट्ठे हो जाएंगे। हमने पिछले समय में सुना था नेपोलियन सम्राट जो था वो जब इस जगह से गुजरा था तो उसने देखा था पूरे विश्व में लड़ाई लड़ने लायक अगर कोई सबसे अच्छा मैदान है तो वो ये मेगिडो की तराई है। बहुत बड़ी तराई है प्यारो, ये बहुत बड़ा मैदान है ये। तो ये, अ, यहाँ पर हम, अ, चित्र में देख सकते हैं। अब यीशु मसीह का आगमन भी इसके साथ होने वाला है, है ना। तो दूसरा आगमन, तो यहाँ पर यीशु मसीह सीधे सीधे इस मैदान में नहीं उतर आएंगे। क्यों? तो यहाँ पर कोई होंगे तो एंटीक्राइस्ट की सेनाएं और पृथ्वी की सभी जातियां जो इज़राइल से लड़ने यहाँ इकट्ठी होंगी। यीशु मसीह सीधे इधर नहीं उतरेंगे। हमें लगता है कि सीधे यहाँ उतर जाएंगे, नहीं, कुछ फोटोग्राफ्स ऐसे होते हैं जो हमें लगता है कि हाँ अब सीधे इधर प्रभु उतरेंगे और सब खत्म। देखो, ये ऐसा नहीं है कि आकाश से बिजली गिरी और कहीं पर कड़की और कुछ हुआ और सब खत्म हो गया। एक ही सेकंड में प्रभु यीशु आ गए और सब खत्म हो गया, मामला पूरा हो गया। ये, ये ऐसा नहीं है प्यारो जो आप समझ रहे हो, नहीं, आ, बहुत सारे लोग ऐसा समझते हैं। पर यहाँ पर कुछ चरण, कुछ पहलू है, स्टेप है, जिसके स्टेप बाय स्टेप ये लड़ाई आगे बढ़ती है और ये लड़ाई पूरी होती है, नहीं। और इस लड़ाई के दौरान यीशु मसीह आते हैं और किस प्रकार वो आते, कहां पर उनका प्रवेश होता है, ये हम देखेंगे। देखिए, दूसरा चरण में हम जाते हैं, पहला था गैदरिंग पॉइंट, इकट्ठे होने का स्थान जो था मेगिडो का मैदान। अब दूसरा है, अ, बेबीलोन का नाश। नहीं, यीशु मसीह आएंगे तो सबसे पहला ये वो काम करेंगे उस समय में, और वो काम होगा, अ, बेबीलोन का नाश करना। अब ये बेबीलोन का नाश मतलब, अ, एंटी क्राइस्ट ने जितनी भी चीजें बनाई होगी, अ, उसने जो खड़ा किया होगा, नहीं, जिस जितने भी सिस्टम खड़ी की होगी, और मान लो उसका कोई हेडक्वार्टर होगा या तो ऐसी कोई जगह होगी जहां से नहीं उसने अलग-अलग, अ, ब्रांचेस अपने स्थापित किए हो सकते, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि पूरे विश्व पर वो एक राजा के रूप में होगा। अब यीशु मसीह उसका सबसे पहले नाश करेंगे उस जगहों का, तो उसके बारे में यहाँ पर वो वर्णन किया गया है। देखिए, यशायाह नबी की किताब तेरहवां अध्याय और एक से पांच आयत में ये बात लिखी है।
बाबुल के विषय की भारी भविष्यवाणी जिसको आमोस के पुत्र यशायाह ने दर्शन में पाया। मुंडे पहाड़ पर एक झंडा खड़ा करो, हाथ से सैन करो और उनसे ऊंचे स्वर से पुकारो कि वे सरदारों के फाटकों में प्रवेश करे, सरदारों के फाटक में प्रवेश करे। मैंने स्वयं अपने पवित्र किए हुओं को आज्ञा दी है, मैंने अपने क्रोध के लिए अपने वीरों को बुलाया है जो मेरे प्रताप के कारण प्रसन्न है। अब ये प्रसन्न है, ये कौन है? नहीं, मैंने अपने वीरों को बुलाया, ये कौन है? अब आप 19वां अध्याय में 1 से 10 आयत पढ़ोगे तो उनका वर्णन वहां पर बताया गया कि वो वहां पर हालेलुया हालेलुया, ये चार बार वहां पर हालेलुया नाद वहां पर बोल रहे। कौन? तो स्वर्ग में जो बड़ी भीड़ है वो, और वो बड़ी भीड़ कौन है वो हम आगे पढ़ेंगे, उसके बारे में समझ लेंगे, है ना। पर ये लोग बहुत खुशी से वहां पर बहुत बहुत खुश है। स्वर्ग में जब इसकी तैयारी हो रही है तो बहुत खुशी और आनंद वहां पर छाया हुआ है। और, और यहाँ पृथ्वी पर बहुत ही भारी दुख है। लोग लोग फोड़ों से भरे हुए हैं, लोग बीमारियों से भरे हुए हैं, पीने के लिए लहू है, अंधकार है चारों तरफ, कपड़े भी ठीक से नहीं पहन पा रहे, इतनी भारी पीड़ा उनके हो रही है। तो प्यारो, ऐसी अवस्था आप सोचो, उसमें ये सब बातें हो रही है। पृथ्वी पर दुख भरे दिन है, पर स्वर्ग में ये आनंद का अवसर है प्यारो। अब ये आनंद का अवसर क्यों है? युद्ध होना कोई आनंद की बात नहीं होती है। युद्ध में हमेशा तबाही होती है, युद्ध में लोग मारे जाते हैं, युद्ध में खून बहता है, युद्ध में बहुत बड़ा सर्वनाश होता है हमेशा। नहीं तो परमेश्वर को यह पसंद नहीं है, नहीं। पर देखिए, प्रभु का वचन भी कहता है कि मरने वाले की मौत से मुझे मुझे कोई आनंद नहीं होता, मुझे कोई लाभ नहीं है इससे। जो उनके हाथों से बनाई हुई सृष्टि थी, वो उनको आनंद नहीं होता है कि उसको खत्म कर दे ऐसे ही। पर प्यारो, जजमेंट भी कोई चीज है, न्याय भी एक चीज है प्यारो, है ना। आ, अगर न्याय न करे परमेश्वर तो आपको पता है एंटीक्राइस्ट क्या कर डालता? एंटीक्राइस्ट पूरे विश्व को पूरा करप्ट कर डालता प्यारो, पाप से भरा हुआ। आने वाली आने वाले समय भी इतने भयानक और खत्म, मतलब इतने खत्म कर देते, तबाही और बर्बादी मचा दे जा, मचा दी होगी होती कि मतलब उसकी कोई सीमा न होती। और इसीलिए यीशु मसीह को यहाँ पर आना बहुत जरूरी था, इसके साम्राज्य का अंत करना बहुत जरूरी था। जैसे पहले बाबिलोन को खत्म करना जरूरी था, नहीं, निम्रोद राजा के द्वारा पूरा वो टावर बनाया गया और उसको खत्म किया गया। ये जैसे उसको तोड़ा गया वैसे इसको भी तोड़ा जा रहा है, इस पूरे सिस्टम को, नहीं। तो ये बात है, नहीं लड़ाई मानो आपका कुछ चोरी हो गया है, समझ लो आपकी बाइक चोरी हो गई भाई, या तो आपके घर में या तो किसी के भी, आपके नहीं बोलता हूँ, पर किसी के घर में मानो चोरी हुई है, उसके गहने चोरी के, वो दुखी होगा, खुश होगा, क्या होगा? पर जब उसका चोर पकड़ा जाएगा तब क्या वो दुखी होगा? क्या आप दुखी होंगे? क्या आप, हम, मैं दुखी होऊँगा? ना। क्यों? क्योंकि अब न्याय आ गया है, न्याय की बारी आ गई कि भाई हाँ, जो खोया हुआ था भाई, मेरा जो लूट लिया गया था, खो गया था, चोरी हो गया था, वो मुझे अब वापिस मिल रहा है। तो ये न्याय ये काम कर रहा है कि खोई हुई बातों को रिस्टोर करता है, पुनर्स्थापित करता है। तो ये पुनर्स्थापना का समय है प्यारो। हर-मगिदोन की लड़ाई और यीशु मसीह का आगमन, ये एक पुनर्स्थापना की शुरुआत है, जो जिस पृथ्वी को शैतान ने पूरी मतलब बर्बादी के पथ पर ले गए थे पाप की वजह से, और नहीं हर एक बुरी कल्पना और बुरी बातों की वजह से नहीं सब कुछ खत्म कर दिया था, और यीशु मसीह इसको वापस रिस्टोर करने आ रहे हैं। ये कैसे पता चलता है? तो जब यीशु मसीह आए हैं तो वापस चले नहीं जाएँगे प्यारो। यीशु मसीह आए हैं तो इसके बाद में कुछ और भी होने वाला है, एक हजार वर्ष का राज्य है, है ना। पर उससे पहले ये लड़ाई होना बहुत जरूरी है। ये लड़ाई इसीलिए है, एक न्याय, प्रभु का न्याय यहाँ पर बताया गया है प्यारो, और इसलिए इसको लिखा है यहोवा का दिन। देखो यहाँ पर आगे क्या लिखा है, पहाड़ों पर एक बड़ी भीड़ का सा कोलाहल हो रहा है, मानो एक बड़ी फौज की हलचल हलचल हो। राज्य राज की इकट्ठी की हुई जातियाँ हलचल मचा रही है। सेनाओं का यहोवा युद्ध के लिए अपनी सेना इकट्ठी कर रहा है। वे दूर देश से, आकाश के छोर से आए हैं। हाँ, यहोवा अपने क्रोध के हथियारों समेत सारे देश को नाश करने के लिए आया है। हाय हाय करो, क्योंकि यहोवा का दिन समीप है। वह सर्व सर्वशक्तिमान की ओर से मानो सत्यानाश करने के लिए आता है। प्यारो, ये बेबीलोन का नाश, मैं यहाँ पर ये बात बताई है। यीशु मसीह आता है, उनका रिटर्न नहीं, रिटर्न ऑफ जीसस क्राइस्ट, ये दूसरे चरण में है। पर वो सीधा ही मैगिडो की तराई में नहीं आ जाते, जहाँ पर इज़राइल की लड़ाई चल, चल रही है, सब इकट्ठे हुए, पर वो बेबीलोन की पूरे सिस्टम का भी वो खात्मा बुलाता है। अब तीसरा चरण, तीसरा चरण है अटैक ऑन जेरूसलम, यरूशलेम पर हमला। देखिए जखारिया नबी की किताब बारहवां अध्याय दो से तीन आयत हम पढ़ते हैं। उसमें लिखा है, देखो मैं यरूशलेम को चारों ओर की सब जातियों के लिए लड़खड़ा देने के मद का कटोरा ठहरा दूँगा।
क्या करेंगे? लड़खड़ा देने के मद का कटोरा ठहरा दूँगा। और जब यरूशलेम घेर लिया जाएगा तब यहूदा की दशा भी ऐसी ही होगी। सिर्फ यरूशलेम नहीं पर इज़राइल पूरा नहीं, उसकी भी हालत ये होगी। और उस समय पृथ्वी की सारी जातियाँ यरूशलेम के विरुद्ध इकट्ठी होगी। तब मैं उसको इतना भारी पत्थर बनाऊँगा, मतलब यरूशलेम इज़राइल की बात कर रहे हैं, कि इसको इतना भारी पत्थर बनाऊँगा कि जो उसको उठाएँगे वे बहुत ही घायल होंगे। मतलब जो इनके विरुद्ध में उठ खड़े हुए हैं उनको लगता है कि ये छोटा सा इज़राइल, इसको तो यूँ मसल देंगे हम, नहीं, पर प्यारो आज तक इज़राइल को कोई खत्म नहीं कर सका है। युगों से उसको, उसको खत्म करने के लिए, उसको नाश करने के लिए बड़े-बड़े लोग खड़े हुए, बड़े-बड़े राजा आए, बड़ी-बड़ी लड़ाइयाँ हुई, नहीं, पर कोई भी उसका खात्मा नहीं बुला पाया प्यारो, क्योंकि यीशु मसीह ने जिसको जिस बुलाहट के तहत बुलाया है, नहीं, वो बुलाहट को पूरी करवाना परमेश्वर बहुत अच्छे से जानता है प्यारो, बखूबी जानता है। और ये परमेश्वर की लड़ाई है प्यारो, है ना। जो यरूशलेम, जो य-, जो यहूदी लोग, उनकी उत्पत्ति है, उनकी रचना है, नहीं, उनको परमेश्वर ने खड़ा किया है। प्रभु उनके पक्ष में खड़ा हुआ है प्यारो, वाचा से बंधा हुआ है प्यारो। एंटी क्राइस्ट की सेनाएँ सिर्फ इज़राइल पर ही नहीं पर यरूशलेम पर भी हमला करेगी। और हमेशा से आप देखो तो यरूशलेम निशाने पर रहा है। ये शैतान का जो नहीं दुष्ट प्लान है, दुष्ट योजना है, उसमें प्राइमरी ऑब्जेक्ट मतलब मुख्य उद्देश्य, उसका मुख्य लक्ष्य हमेशा यरूशलेम रहा है। आपको, अ, पता हो तो मैं कुछ नक्शों के द्वारा आपको बताता हूं इसमें, फिर इस पर हम आते हैं। पहले विश्व युद्ध से पहले की अगर कुछ बात करें तो ये जो आपके सामने नक्शा है आप देख रहे हो, ये आज का इज़राइल है, दिख रहा है आपको, ये आज का इज़राइल है। अब इसमें मेरा कर्सर आपको दिखाई दे तो, अ, यहाँ पर ये गाजा स्ट्रिप है, ये उनके हाथ में नहीं है। फिर ये जो ये पूरा येलो इलाका आपको दिखता है सेफ्रॉन कलर का, ये पूरा इज़राइल गिना जाता है। अभी ये जो पार्ट है बीच का, जो ये पिंक कलर का, वो जो पार्ट है पूरा, ये अभी इज़राइल के हाथ में नहीं है, इज़राइल के हस्तक नहीं है। और यहाँ पर आप देखो तो ये जो नाजरेत है, ये, यहीं पर, सॉरी, यहाँ ये जेरूसलेम यहाँ पर है, आप देख सकते हो बेथलेहम के जस्ट ऊपर में ये, ये मेरा कर्सर है, यहाँ पर आपको जेरूसलेम दिख रहा है। अब इसकी हिस्ट्री क्या है ये थोड़ा सा हम समझ ले तो आसान रहेगा। यहाँ पर जॉर्डन है, एक तरफ इजिप्ट है, ऊपर की तरफ हम देखें तो उत्तर की तरफ लेबनान है ऊपर, और उसके साइड में सीरिया है। अब पहले विश्व युद्ध के बाद में 1914 से 1918 के समय में ये पहला विश्व युद्ध चला था, और उसके बाद में ये जो पूरा बोलते हैं नेतृत्व नहीं, जो अधिकार जिसने जारी किया उस समय में, कमान संभाल ली हो विश्व पर उस समय में, तो वो ब्रिटिश लोग थे उस समय में। और ब्रिटिश लोगों ने ये जो इजराइल की पुरानी लड़ाई है, इजराइल की और अरब लोगों की, अरब लोग जो पैलेस्टीनियन लोग जो बोलते हैं, जो अन्य जातीय लोग हैं ना, तो उनकी लड़ाई बहुत पुरानी लड़ाई है प्यारो। और ये लड़ाई को आ, दुनिया में इस तरीके से आज बता दिया गया, कोई लोग मानने को तैयार नहीं है। लोग यही मानते हैं कि पैलेस्टीन ही पैलेस्टाइन ही सही है, अरब लोग ही सही है, ये जमीन इजराइल की है, इजराइल जैसा कुछ था ही नहीं, ऐसा उनका बोलना है कि इजराइल जैसा कुछ था ही नहीं, ये इनके लिए है ही नहीं, ये जमीन ये पैलेस्टीनियंस की ही है। तो ये बात तो संभव थी ही नहीं, नहीं। और ये झूठ के साम्राज्य की वजह से ये बात फैलती गई, फैलती गई, इतने 2000 साल में ये बात यहाँ तक आकर पहुँची। अब ये 1920 से 1922 के समय में उन जब ये पहला वर्ल्ड वॉर पूरा हो चुका था, तब ये बात घटी थी यहाँ पर कि ब्रिटिश ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये मैंडेट जारी कर दिया था कि इतना पार्ट है इजराइल का, जिसमें आ, ये ये पूरा नक्शा उस ये उस समय का पुराना नक्शा है, आप देख सकते हो, ये दिख रहा है आपको, British mandate for Palestine, sorry Israel का नहीं, ये पैलेस्टाइन के लिए जो मैंडेट बोली उन्होंने वो थी कि ये पूरा पैलेस्टाइन का गिना जाएगा, मुझे माफ कीजिए, ये पूरा जो आप रेड लाइन देख रहे हो, देख रहे हो, आपको दिख रही होगी, ये पूरी रेड लाइन ये पैलेस्टाइन के रूप में ब्रिटिशर्स ने इनको दे दिया। किसको? पैलेस्टाइन। अब क्या हुआ, हम्म ये, ये बहुत पहले का जो, उसके बाद में, अ, इजराइल की लड़ाई चलती रही और ये सब मामला हुआ। और यहाँ पर ये बात हुई कि इजराइल का ये भाग फिर बाद में लड़ाई के बाद इन्होंने, अ, यहाँ पर लिया। ये आपके सामने दिख रहा है, ये, ये दूसरी, अ, जो पिक्चर है लेफ्ट हैंड में, अ, ये पूरा क्रीमिश जो पार्ट है वो इजराइल का गिना जाता है। पर अभी का इजराइल आप देखो, इसने पूरा आधा काटा हुआ है। ये इजराइल ने छोड़ दिया है, इनको दबाव में डाला गया है और इन्होंने शांति की जो वाचा की गई, शांति करार किया गया, ये, ये अभी के पिछले, अ, कुछ सालों की बात है। उस समय में, अ, इन्होंने ये बात को छोड़ दिया, इस हा-, इस, इस हिस्से को छोड़ दिया है। अ, मेरे ख्याल से 1967 की बात है ये, अ, उस समय की बात है। तो उन्होंने ये बात छोड़ दी है क्योंकि उस समय में एक लड़ाई लड़ी गई 1967 में। उसके आधार पर उस 1967 में जो लड़ाई लड़ी गई, यरूशलेम को इन्होंने ले लिया, इजरायलियों ने यरूशलेम को अपने हस्तक कर लिया। अब अभी की परिस्थिति क्या है, 2017 में, अ, हमास नाम का जो जूथ है, जो पैलेस्टाइन में कार्यरत है, अ, आतंकी जूथ बोलते हैं, इन्होंने, अ, टेररिस्ट ग्रुप में अमेरिका ने उसको, अ, शा-, शामिल किया हुआ है। इन्होंने ये डिक्लेयर कर दिया कि यरूशलेम पैलेस्टाइन की राजधानी है। और दूसरी तरफ इजराइल ने तो घोषित किया हुआ ही है कि यरूशलेम ये कौन है, तो कि भाई इजराइल की राजधानी, ये हमारी राजधानी है, कैपिटल है हमारा। और यूनाइटेड नेशंस नहीं, ये पूरी फेवर करते हैं पैलेस्टीनियंस की कि ये इनको वापस देना पड़ेगा। तो आज की परिस्थिति क्या है पता है? आज आप यरूशलेम जाते हो तो वहां पर जो डोम ऑफ द रॉक और ये सब है, वहां पर यूनाइटेड नेशंस के सैनिक भी वहां पर खड़े रह-, रखने पड़ते हैं प्यारों। तो ये, ये बहुत ही पेचीदा और विवादास्पद मुद्दा यरूशलेम हमेशा से रहा है। और कभी भी नहीं, ये शैतान ने चाहा नहीं है कि यरूशलेम यहूदियों को मिल जाए। मैं ये मुद्दे पर आ रहा हूं, यरूशलेम यहूदियों को मिल जाए शैतान कभी भी नहीं चाहता था। और इसीलिए यूनाइटेड नेशंस भी नहीं चाहता है कि यरूशलेम इजराइल के हस्तक, अ, यहूदियों के हाथ, हाथ में चला जाए। पर खैर अभी तो उनके हाथ में आ चुका है। ये क्यों शैतान नहीं चाहता था? क्योंकि शैतान को पता है कि जिस दिन यरूशलेम इनके हाथ में चला जाएगा, यीशु मसीह का आना हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह तब तक नहीं आएगा जब तक यरूशलेम इनके हस्तक नहीं होगा, इजरायलियों के हस्तक।
और ये होना बहुत जरूरी था। तो 1967 में मेरे ख्याल से छह दिन या कुछ लड़ाई लड़ी गई थी बहुत बड़ी, और उसमें यहूदियों ने विजय पाया था और फलिस्तियों से इन्होंने यरूशलेम अपने हस्तक ले लिया था 1967 से। तो 1948 में पूरा इजराइल स्वतंत्र राष्ट्र हुआ, पर फिर भी यरूशलेम उनके हाथ में नहीं था, पर 1967 में ये उनका हिस्सा बन, बन, बना लिया इन्होंने। तो प्यारो, ये ये स्टोरी थी, इजराइल का इतिहास था यहाँ तक, और इसके पीछे शैतान काम कर रहा था कि ये इनके हस्तक ना हो जाए। आज भी यूनाइटेड नेशन, यूनाइटेड नेशंस को पता नहीं है, पर इनके पीछे शैतान की जो पूरी सिस्टम, स्पिरिट नहीं, डार्कनेस, जो पूरा अंधकार का साम्राज्य जो काम कर रहा है नहीं, वो नहीं चाहता है कि ये हो। इसीलिए आज भी यूनाइटेड नेशंस में जो लोग है वो हमेशा इजराइल के विरुद्ध में ही रेजोल्यूशन पास करवाने में फिरा, उसकी फिराक में रहते हैं प्यारों। तो ये पूरी शैतानिक सिस्टम कार्यरत है, और इसलिए कि यीशु मसीह न आए, यीशु मसीह न आए। देखिए, पर उस समय में नहीं यीशु मसीह आएँगे। आपको लूका रचित सुसमाचार 21वें अध्याय में याद याद होगी, जब तुम यरूशलेम को सेनाओं से घिरा हुआ देखो तो जान लेना कि उसका उजड़ जाना निकट है, उसका उजड़ जाना निकट है। तब जो यहूदिया में हो वह पहाड़ों पर भाग जाए, और जो यरूशलेम के भीतर हो वे बाहर निकल जाए, और जो गाँव में हो वे उसमें न जाए। अब आपको पता चल रहा है कि ये ये आयत को बहुत सारे लोग रैप्चर के साथ कनेक्ट करते हैं कि पहले आगमन, यीशु मसीह का पहला आगमन, सॉरी पहला आगमन मतलब मेघारोहणी कलीसिया का रैप्चर, उसके साथ। भाई ऐसा नहीं है, ये इस बात के साथ जुड़ा हुआ है कि जब यीशु मसीह का दूसरा आगमन सात साल के अंत में होगा, तब ये बात होगी कि यरूशलेम को के विरुद्ध में और इजराइल के विरुद्ध में पूरे विश्व की सेनाएँ खड़ी होगी, एंटी क्राइस्ट सबको खड़ा वहाँ पर करेगा। वो समय की बात है कि जब ये घेरा हुआ देखो तो प्रभु का संदेश है उन लोगों के लिए, सुझाव दिया है लिखकर कि जो यहूदिया में हो वो पहाड़ों पर भाग जाए, और जो यरूशलेम के भीतर हो वे बाहर ना निकले, और जो गाँव में हो वे उसमें न जाए। प्यारो, ये क्यों ना, नहीं, ना बोला है? क्योंकि बहुत भारी भारी तबाही आने वाली है, भूकंप आने वाला है, ओले गिरने वाले हैं, आग गिरने वाली है, नहीं ये सब कुछ होने वाला है प्यारो। तो नहीं, किसी प्रभु नहीं चाहता है कि उनके ऊपर विश्वास करने वाले लोग जो उस अंतिम समय में विश्वास किए होंगे वो लोग नष्ट हो जाए। नहीं तो इनके लिए प्रभु ने उनके लिए एक ही चीज होगी, कि प्रभु का वचन, उसमें से ही उनको गाइडेंस लेना होगा। नहीं तो ये प्रभु का वचन उस समय उनकी अगुवाई करेगा कि हमें कहाँ भाग जाना चाहिए। ईस्वी सन सत्तर में, सेवेंटी में जब टाइटस ने इज़राइल के विरुद्ध चढ़ाई की थी, तब ये बात हुई थी कि वो लोग ऐसे ही पहाड़ों पर भाग गए थे। और कहां पर भाग गए थे वो आगे के चरण में हम देखेंगे। जखारिया चौदह और एक से तीन आयत पढ़े। सुनो, यहोवा का एक ऐसा दिन आने वाला है जिसमें तेरा धन, अब क्या होगा, यहाँ पर ये लड़ाई शुरू हो चुकी है और क्या घटना घटने वाली इस लड़ाई में। देखो, सुनो, यहोवा का एक ऐसा दिन आने वाला है जिसमें तेरा धन लूट कर तेरे बीच में बांट लिया जाएगा, क्योंकि मैं सब जातियों को यरूशलेम से लड़ने के लिए इकट्ठा करूंगा और वह नगर ले लिया जाएगा। मतलब मानो उनकी हार तय है, वह नगर ले लिया जाएगा। और लिखा है घर लूटे जाएंगे और स्त्रियां भ्रष्ट की जाएंगी, नगर के आधे लोग बंधुआई में जाएंगे, कुछ लोगों को बंधुआई में मतलब उनको कैप्चर कर लिया जाएगा, परंतु प्रजा के शेष लोग, इसके लिए इंग्लिश बाइबल में शब्द लिखा रेमनेंट। रेमनेंट वो यहूदी लोग हैं जो विश्वास प्रभु यीशु मसीह पर आखिर में करेंगे और बच निकलेंगे, उनको रेमनेंट, बाकी बचे हुए लोग बोला है। इसलिए लिखा है प्रजा के शेष लोग नगर ही में रहने पाएंगे। तब यहोवा निकलकर, तब यहोवा निकलकर, हालेलुया, क्या लिखा है, तब यहोवा निकलकर उन जातियों से ऐसा लड़ेगा जैसा वह संग्राम के दिन में लड़ा था। मतलब तब यहोवा निकलकर जातियों से ऐसा लड़ेगा। अब, अब पिक्चर में यीशु मसीह यहां पर आ जाएंगे। यहां पर सीधा यीशु मसीह, अ, यहां पर, अ, इनका पदार्पण मानो कि मतलब हो रहा है, इनका पहला स्टेप यहाँ पर आ रहा है, पहली भूमिका यहाँ पर यीशु मसीह की आती है। ये था तीसरा चरण। इस, इस दौरान में ये बात हुई, ये हम देख चुके हैं। चौथा चरण, विश्वासियों को बचाने के लिए बोज़रा जाना। अब ये चीज बहुत सारे विश्वासियों के ध्यान में नहीं आती है कि यीशु मसीह एक और भी चीज यहां पर करने वाले हैं। और ये यशायाह नबी की किताब तिरसठवां अध्याय एक से छह आयत में ये भविष्यवाणी लिखी है। बहुत सारी भविष्यवाणियां ये ही समय में यीशु मसीह के दूसरे आगमन के लिए की हुई, पता है आपको, बहुत सारी भविष्यवाणियां। और ये भविष्यवाणी ऐसा, ऐसा अभ्यासियों के माना है कि हर आठ भविष्यवाणियां जो बोली है बाइबल में, उसमें से हर आठ में से एक प्रभु यीशु मसीह के दूसरे आगमन के संबंधित है। मतलब जगह जगह पर यीशु मसीह के दूसरे आगमन संबंधित पुराने नियम से लेकर नए नियम में इनके बारे में भविष्यवाणी का उल्लेख है। और उन भविष्यवाणियों के आधार पर यह पता लगता है कि पहले प्रभु कहाँ जाएँगे, दूसरा कहाँ है, तीसरा चरण क्या है, चौथा चरण क्या है। तो चौथे चरण में ये बात होती है। देखिए आप ये पढ़ेंगे, यह कौन है जो एदोम देश के बोस्त्रा नगर से, बोस्त्रा नगर से बैंजनी वस्त्र पहने हुए चला आता है, जो अति बलवान और भड़कीला पहर, पहन, पहरावा पहने हुए झूमता चला आता है। यह फिर जवाब में यहाँ पर प्रभु यही बात बोल रहे हैं, यह मैं ही हूँ जो धर्म से बोलता और पूरा उद्धार करने की शक्ति रखता हूँ। लिखा है, तेरा पहरावा क्यों लाल है और क्या कारण है कि तेरे वस्त्र हौद में दाख रोंदने वाले के समान है? मैंने तो अकेले ही हौद में दाखें रौंदी है और देश के लोगों में से किसी ने मेरा साथ नहीं दिया। हाँ, मैंने अपने क्रोध में आकर उन्हें रौंदा और जल कर उन्हें लताड़ा। उनके लहू के छींटे मेरे वस्त्रों पर पड़े हैं। अब आपको यहाँ पर जब हम ग्यारहवें अध्याय, सॉरी उन्नीसवां अध्याय प्रकाशित वाक्य का ग्यारहवीं आयत से जब हम पढ़े, अभी शुरुआत की स्लाइड्स में पढ़ा, वहाँ पर यीशु मसीह कैसे आते, उनका पहनावा कैसा है? लाल रंग का, सफेद घोड़े पर सवार है। और लिखा है, आगे पढ़ते हम यहाँ पर, इससे मेरा सारा पहरावा धब्बेदार हो गया है, क्योंकि पलटा लेने का दिन मेरे मन में था और मेरी छुड़ाई हुई प्रजा का वर्ष आ पहुँचा है। मैंने खोजा पर कोई सहायक न दिखाई पड़ा। मैंने इससे अचंभा भी किया कि कोई संभालने वाला नहीं था। तब मैंने अपने ही भुज बल से उद्धार किया और मेरी जल जलाहट ही ने मुझे संभाला। हाँ, मैंने अपने क्रोध में आकर देश देश के लोगों को लताड़ा, अपनी जल जलाहट से मैंने उन्हें मतवाला कर दिया और उनके लहू को भूमि पर बहा दिया। अब यहाँ पर कुछ बातें हम देखना चाहेंगे। बोजरा, अब ये बोजरा क्या है? ये बोजरा आज का दक्षिण, आज का साउदर्न जॉर्डन है, दक्षिणी जॉर्डन इलाका है। और बिब्लिकल टाइम की अगर बात करें तो ये उस समय में इडोम, इडोम नाम आपने सुना, तो ये इदोम की टेरिटरी गिना जाता था पूरा, ये दक्षिणी जॉर्डन का इलाका। आज का मॉडर्न जॉर्डन जो है वो ये तीन राष्ट्रों का, तीन अलग-अलग बातों का बना हुआ है, अम्मोन, मोआब और इदोम। ये तीनों का कंबाइन होकर आज का मॉडर्न जॉर्डन बनता है। अब एक भविष्यवाणी दानिय्येल के द्वारा हुई है, ग्यारहवां अध्याय और इकतालीसवीं आयत। अगर आपके पास बाइबल है तो आप खोलकर पढ़े। दानिय्येल ग्यारह और इकतालीस में क्या लिखा है, चलिए मैं आपके लिए पढ़ता हूँ। इसमें ऐसा लिखा है।
वह शिरोमणि देश में भी आएगा और बहुत से देश उजड़ जाएँगे, परंतु एदोमी, एदोमी, मोआबी और मुख्य मुख्य अम्मोनी आदि जातियों के देश उसके हाथ से बच जाएँगे। एंटी क्राइस्ट यहाँ पर नहीं, इन तीन देशों पर या तो इन तीन जगहों पर या तो बोले मॉडर्न जॉर्डन पर अपना साम्राज्य, अपना हक जमा नहीं पाएगा। ये भविष्यवाणी दानियल के द्वारा हुई है। लिखा है कि वह कई देशों पर हाथ बढ़ाएगा और मिस्र देश भी न बचेगा। मतलब इसका हाथ विश्व के बहुत सारे लोगों पर बढ़ा हुआ होगा, हर एक को जीतता जाएगा एंटी क्राइस्ट। नहीं, ये सात साल का पूरा जो काल होगा एंटी क्राइस्ट को, उसमें उसके साम्राज्य में ये बहुत सारे लोगों, कुछ, कुछ लोग उनके साथ ऐसे ही जुड़ जाएँगे, पर बहुत सारे लोग नहीं जुड़ेंगे, उनके विरुद्ध में वो लड़ाई लड़कर जीत लेगा उनको। पर ये जॉर्डन है वो ऐसा रहेगा कि जो उसके हाथ हस्तक नहीं लगेगा, उसके हाथ में नहीं आएगा। और ये क्यों नहीं आएगा, इसके लिए भी प्रभु की योजना है प्यारो। इसके पीछे देखिए मत्ती रचित सुसमाचार चौबीसवां अध्याय और सोलह से बीस आयत पढ़े। मत्ती चौबीस और इसमें सोलह से बीस पढ़ेंगे। तब जो यहूदिया में हो वे पहाड़ों पर भाग जाए, जो छत पर हो वो अपने घर में से सामान लेने को न उतरे, और जो खेत में हो वह अपना कपड़ा लेने को पीछे न लौटे, है ना। ये कब की बात है कि जब घृणित करने वाली वस्तु, उजाड़ने वाली वस्तु मंदिर में देखे, मतलब साढ़े तीन साल का बीच, सात साल का बीच का समय, जिसमें एंटी क्राइस्ट अपना चेहरा बाहर ला देगा। अब उस समय से ही ये बातें, ये सूचनाएँ लोगों के लिए जारी कर दी कि इसके बाद से आप टालना, क्या टालना कि छत पर हो वो घर में सामान लेने को न उतरे, तभी से आप लोग मतलब अपना रास्ता निकाल लेना। अब वो लोग उस समय से अपना रास्ता निकाल लेंगे। कैसे? यहू विश्व, बहुत सारे यहूदी वहाँ पर भाग जाएँगे, उनको भाग जा-, उनको पता, क्योंकि अब ख्रिस्त विरोधी उनके विरोध में आ खड़ा हुआ है, इनके टोटली अगेंस्ट में है, बहुत सारे राष्ट्र भी इनके अगेंस्ट में है, और धीरे-धीरे पूरे विश्व के राष्ट्र इजराइल के अगेंस्ट में हो जाएँगे, क्योंकि पूरे विश्व के राष्ट्र एंटी क्राइस्ट के फेवर में होंगे और वो जानेंगे कि ये अकेला ही है भाई कि जो इन-, ये इसके फेवर में नहीं है, ये इसके विरोध में है। तो मतलब ऑटोमेटिकली दूसरे राष्ट्र भी इजराइल के विरोध में हो जाएँगे वहाँ पर, और यहूदियों को वहाँ पर भागना भी पड़ेगा प्यारो। जैसा आज, आज इजराइल है वैसा उस समय में नहीं रहेगा प्यारो, उतना भय और दहशत का माहौल वहाँ पर होगा। और लिखा है यहाँ पर, अ, सत्रहवीं सदी में ये बात हुई थी। सेम यही घटना रिपीट होगी वहां पर भी कि ये लोग उस समय यहूदी इस दिशा में भागे थे, जहां पर क्या, क्या शब्द लिखा है, पहाड़ों पर भाग जाए। अब ये पहाड़ों क्या है पता है? ये ही वो जॉर्डन है जिसको आज पेट्रा भी लोग बोलते हैं। और उस समय में ईस्वी सन 70 में भी, 70 में भी जब रोमन ने हमले किए थे यहूदियों पर, इज़राइल पर, तब ये यहूदी लोग वहां पर जान बचाकर यहीं पर ही भागे थे प्यारों, और उन्होंने अपनी जान बहुत सारे लोगों ने बचा ली थी। अब वो कैसे बचे थे वहां पर, ये आपको ये स्लाइड में पता चलेगा। यीशु मसीह ये चौथे चरण में इन लोगों को, जो लोग विश्वासी लोग हैं, अब, अब उस समय में बहुत सारे लोग विश्वासी भी हुए होंगे, यहूदी लोग भी विश्वासी हुए होंगे, उसमें से कुछ लोग नहीं, तो वो लोग, उनके लिए तो एक ही बात है कि भाई यीशु की बात सुनो, यीशु ने जो बात बोली है अंतिम समय के लिए वो सुनो। तो उन्होंने ये सूचना पाई होगी, नहीं, वो इसके आधार पर ही चलेंगे कि भाई हमें पहाड़ों की ओर भाग जाना है, अगर हमें बचना है तो हमें यीशु ही बचा सकता है। पर ये अभी यीशु की बातें हमें बचाएगी, तो वो लोग कहाँ भागेंगे? तो ये जॉर्डन, पेट्रा जिसको बोलते हैं, पेट्रा नामक जगह है वहां पर, वहां पर। अब वो पेट्रा क्या है, इसके लिए आज के अभ्यासियों का कहना है 1 से 2 मिलियन लोग यहाँ पर बच सकते हैं। दिख रहा है आपको, ये पूरा पहाड़ियों से भरा हुआ इलाका है, पूरा पहाड़ियों से भरा हुआ इलाका है। आपको लगेगा ये कैसी जगह है, पर दूसरी एक बात है कि इस, ये बहुत ही सकड़ी जगह है, इसमें कोई टैंक या तो कुछ जा नहीं सकता है। इवन ऊपर से प्लेन जाए तो उनको भी कुछ दिख नहीं पाए, मतलब ऐसी गीच जगह है, गीच पहाड़ियां है यहाँ पर। और दूसरा कि इसमें जो एंट्रेंस है वहां पर से कोई व्हीकल, बड़ा व्हीकल भी अंदर नहीं घुस सकता है। इतनी मतलब पहाड़ियों से घिरी हुई सकड़ी जगह है जिसमें इतने सारे लोग बच सकते हैं। आप देखो यहाँ पर जो नक्शा आपके सामने है, मैगिडो यहाँ पर एकदम ऊपर है, रेड एरो से बताया गया है मैगिडो। अब आप देखो मैगिडो से नीचे हम आपको बोजरा दिखाई देगा, पता है बोजरा कहाँ पर है? यहाँ पर। ये बोजरा कहाँ पर आ रहा है पता चला आपको? जॉर्डन में। इजराइल कहाँ पर है? ब्राउन कलर का आपको इलाका दिखाई दे रहा है, ये रहा, ये इजराइल है पूरा, मैगिडो इजराइल में है, यहाँ पर दिख रहा है आपको। अब मैगिडो यहाँ पर है उत्तर में, और बोजरा कहाँ पर है?
दक्षिण में नीचे है। और बोजरा कहाँ पर है? जॉर्डन में है। यही वहां पर वो पेट्रा का इलाका है, इडोम कहलाता है जो। और यहाँ पर इनको भाग जा, ये पहाड़ी इलाका है, यहाँ पर इनको भाग जाना पड़ेगा। अब एक बहुत अद्भुत बात यहाँ पर व-, वर्णन की गई है, जिसके अभ्यास से ये पता चलता है कि आर्मागेडन से शुरू होता है उत्तर में, नहीं आर्मागेडन मैगिडो से, वहां से इज़राइल आता है नीचे, उसके बाद यरूशलेम आता है और उसके बाद में बोजरा। ये पूरा इलाका अगर पूरा स-, अ, काउंट किया जाए पूरा रास्ता, तो बिल्कुल प्रकाशित वाक्य 14वें अध्याय और 20वीं आयत में जो लिखा है 1600 स्टेडिया या तो दो, अ, सौ कोस ऐसा कुछ लिखा हुआ है वहां पर, या तो 200 माइल है वहां पर। तो बिल्कुल ये डिस्टेंस मैगिडो से ये पेट्रा तक का ये डिस्टेंस, ये, ये, ये जो बोजरा पूरा इलाका गिना जाता है वो 200 माइल का है। और ये 200 माइल के लिए क्या लिखा है आप पढ़िए, देखो ये प्रभु कैसे बचाते हैं इनको। प्रकाशित वाक्य 14 और 20, आपको पता हो तो हमने वो कटनी के जो दो, दो कटनी के बारे में सुना था, और पहली कटनी अच्छे लोगों की थी और दूसरी कटनी इन दुष्ट लोगों की थी जो नहीं परमेश्वर के विरोध में थे, एंटी क्राइस्ट और उनके साथ जुड़े हुए थे, उनकी कटनी। तो ये उनके बारे में वर्णन किया था। <clears throat> 14वां अध्याय उन्नीस से आगे पढ़ते हैं। तब उस स्वर्गदूत ने पृथ्वी पर अपना हंसुआ लगा लगाया और पृथ्वी की दाखलता का फल काटकर अपने परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रसकुंड में डाल दिया, और नगर के बाहर, नगर के बाहर उस रसकुंड में दाख रौंदे गए, और रसकुंड में से इतना लहू निकला कि घोड़ों की लगामों तक पहुंचा और सौ कोस तक बह गया। और ये डिस्टेंस पूरा सौ कोस तक बाहर तक निकला और ये सौ कोस तक बह गया प्यारो। मतलब आप इतने सारे लाशों का ढेर हो जाएगा वहां पर, और खून से लथपथ ये लाशें होगी। मतलब यहाँ लहू बह निकले का मतलब लहू का नहीं होगा, पर लहू से लथपथ लाशें, ये सब इलाके आप देखो मैगिडो से, आप सोचो ये, ये कितना, कितना संहार होगा प्यारो, कितनी सारी सेना होगी और, और कितना भारी नाश होगा वहां पर इन लोगों का। पर ये न्याय है प्यारो, है ना। इन लोगों ने ये चुना है, सामने चलकर चुना है ये। इनके लिए पश्चाताप का मौका था, पर इन्होंने वो नहीं चुना है। इनके इनके लिए सब कुछ था, पर इन्होंने ये नहीं चुना है। पर यहाँ पर ये बात होगी प्यारो।
अब ये जो पेट्रा है वो इस प्रकार का है। आप, आप देखो इसका थोड़ा क्लोज अप है यहाँ पर, देख रहा है आपको। ये अंदर की जो जगह है पहाड़ों की वो ऐसी जगह है, और जहां पर ये लोग इनका प्रभु बचाव करेंगे, इनको बचाएंगे। पर प्रभु यहाँ पर भी नहीं, किसी ने प्रभु यहाँ पर आएंगे और इनको बचा लेंगे। अगर आपको पता हो कि कोई ज्यादा खतरे में है, नहीं मेरे मेरा मेरा अपना कोई है। अब ये लोग कौन होंगे? ज्यादातर विश्वासी लोग होंगे जो यहाँ पर आए होंगे, उस समय में विश्वास में आए हुए लोग होंगे उन सात साल के समय में, और वो यहाँ पर होंगे और उनको बचाने के लिए प्रभु पहले वहां पर जाता है। अब पांचवा चरण, हम पांचवें चरण में जाते हैं। हरमगिदोन की लड़ाई के जो एस्पेक्ट्स है उसमें पांचवा एस्पेक्ट है कि इज़राइल को बचाने के लिए अब प्रभु वहां पर आता है, और यहाँ पर ये लोग, ये यहूदी उनको पहचानेंगे कि ये तो वो ही मसीहा है जिनको हमने बेधा है। देखिए दसवीं आयत, और मैं दाऊद के घराने और यरूशलेम के निवासियों पर अपना अनुग्रह करने वाली और प्रार्थना सिखाने वाली आत्मा उंडेलूंगा, तब वे मुझे ताकेंगे, अर्थात जिसे उन्होंने बेधा है, और उसके लिए ऐसे रोएंगे जैसे इकलौते पुत्र के लिए रोते पीटते हैं, और ऐसा भारी शोक करेंगे जैसा पहलोठे के लिए करते हैं। उस समय, ऑन that day, यरूशलेम में इतना रोना पीटना होगा जैसा मगिदोन की तराई में हदाद्रिमोन में हुआ था। सारे देश में विलाप होगा, हर एक परिवार में अलग अलग, अर्थात दाऊद के घराने का परिवार अलग और उनकी स्त्रियां अलग, और नाथान के घराने का परिवार अलग और उनकी स्त्रियां अलग, और ऐसे लेवी का और शिमियोन का, और जितने परिवार रह गए हो उन हर एक परिवार के अलग और उनकी स्त्रियां अलग। ये सब लोग, मतलब पूरी यहूदी प्रजा अब एक भी नहीं बाकी रहेगा। सभी लोग, पूरी यहूदी प्रजा इस चरण में, इस स्टेप में वे उद्धार पाएंगी, वे यीशु मसीहा को पहचानेंगे, क्योंकि अब यीशु मसीह यहां पर जाएंगे, इसके बाद में वो यहां पर होंगे। आप देख रहे हो प्यारो, अलग-अलग मोर्चे संभाले हैं एंटी क्राइस्ट ने, उन, उनकी सेनाओं ने अलग-अलग जगहों पर। तो रोमियो की पत्री ग्यारहवें अध्याय में पौलुस इस प्रकार बात बोलता है। रोमियो की पत्री ग्यारहवां अध्याय यहाँ पर ऐसा लिखा है, हे भाइयों, कहीं ऐसा न हो कि तुम अपने आप को बुद्धिमान समझ लो, इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेद से अनजान रहो कि जब तक अन्य जातियां पूरी रीति से प्रवेश न कर ले तब तक, तब तक इज़राइल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा। ऐसा लिखा है, इज़राइल का एक भाग, दूसरे भाग, एक भाग तो ऐसा ही कठोर रहेगा और वो भाग यहां पर उद्धार पाएगा। लिखा है, जैसा लिखा है, छुड़ाने वाला सिय्योन से आएगा और अभक्ति को याकूब से दूर करेगा, और उनके साथ मेरी यही वाचा होगी जबकि मैं उनके पापों को दूर कर दूंगा। लिखा है, सुसमाचार के भाव से तो तुम्हारे लिए, मतलब हमारी बात कर रहे हैं, विश्वासियों के लिए वे परमेश्वर के बैरी है, परंतु चुन लिए जाने के भाव से वे बाप दादों के कारण प्यारे हैं। लिखा है परमेश्वर के वरदान और बुलाहट, ये उनकी बुलाहट थी प्यारो, और वो अटल है। तो प्रभु यहाँ पर उनको पश्चाताप की आत्मा उनके ऊपर उंडेलेगा, और पश्चाताप ये लोग करेंगे, रोएंगे अपने अप, नहीं, यहाँ पर लिखा है कि रोते पीटते हैं, और पूरा इज़राइल यहाँ पर एक उद्धार की प्रोसेस में आ जाएगा। वो कन्फेस करेंगे, कबूल करेंगे कि तू ही जीवित मसीहा है, जिसको हमने बेधा है, जिसको हमने नकार दिया, जिसको हमने राजा के रूप में इनकार कर डाला, जिसको हमने राजा नहीं समझा, जो सच में हमारा राजा था। छठा चरण, और ये जो चरण है जैतून पर्वत पर आना। जखारिया की किताब चौदहवें अध्याय में ये बात वर्णन की गई है। जब यीशु मसीह वहां पर आते तो ये घटना होती है, हम, हम पिछले समय में सीख चुके हैं। तब यहोवा निकल कर उन जातियों से ऐसा लड़ेगा जैसा वह संग्राम के दिन में लड़ा था। लिखा है, और उस समय वह जलपाई के पर्वत पर पांव धरेगा जो पूरब और यरूशलेम के सामने यहोशापात की तराई है, तराई है। तब जलपाई का मतलब जैतून पर्वत पूरब से लेकर पश्चिम तक बीचों बीच से फटकर बहुत खड़ा खड, बड़ा खड हो जाएगा। और मतलब ये बहुत भारी अर्थक्वेक होगा, ये पिछले समय में सीख चुके हैं, इसमें ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। लिखा है, और जितनी जातियों ने यरूशलेम से युद्ध किया है उन सबों को यहोवा ऐसी मार मारेगा कि खड़े खड़े उनका मांस सड़ जाएगा और उनकी आंखें अपने गोलकों में सड़ जाएगी और उनकी जीभ उनके मुंह में सड़ जाएगी। आप सोचो उस समय में कुछ मतलब बायोलॉजिकल वेपन्स भी भरपूर मात्रा में शायद इस्तेमाल किए जा सकते, तभी ये सब बातें हो सकती है। नहीं, खड़े खड़े आंखें सड़ जाए। आप, आप सोचो कि ऐसा क्या हो सकता है। या तो प्रभु ऐसी महामारी भेजेगा उस समय, या तो प्रभु ऐसा कुछ भेजेगा। नहीं, यहाँ पर ऐसा हमने शुरू में पढ़ा कि उनके मुंह से जो तलवार निकलती है उससे जाति जाति के लोगों को वहां पर उ-, उनको, उनका, उनको नष्ट कर रहे हैं। तो ऐसा कुछ होगा वहां पर जिनसे जो इस प्रकार होगा कि इनका मांस खड़े खड़े सड़ जाएगा, उनकी आंखें आ-, गोलकों में सड़ जाएगी, उनकी जीभ मुंह में सड़ जाएगी, बोलने के काबिल नहीं रहेंगे प्यारों। मतलब इतनी भयानक लड़ाई ये है। और प्रभु वहां पर भूकंप तो होगा ही, सब कुछ हिला देगा, पर इनकी हालत बहुत खराब हो जाएगी। प्रभु इनके बीच में आके खड़ा है प्यारों। आपको क्या लगता है, आपको प्रभु के वचन यहाँ पर पूरे होते हुए यहाँ पर हम, हम देख पाते नहीं, जब हम पढ़ते हैं ये सब बातें, उस समय में वो सब बातें ये पूरी होगी। प्यारो, हमारे वच-, प्रभु के वचन जो उसके मुंह से निकले हैं ना, वो हाँ और आमीन है, वो, वो पूरे होकर रहेंगे। आपको जो वचन दिए हैं परमेश्वर ने, विश्वास करो कि वो पूरे होंगे। ये युगों से, हजारों वर्ष पूर्व ये वचन बोले गए थे प्यारो, जो, जो इस समय में आप सोचो 2000 या 2500 साल पहले ये भविष्यवाणी थी जो यहाँ पर पूरी हो रही है। मतलब हमारा परमेश्वर युगों का परमेश्वर है, उसको पता है कौन सा पीरियड कब आ रहा है, कौन किस समय में मुझे क्या करना है, उसको किसी की सहमति की जरूरत नहीं है। क्यों यीशु यहाँ पर आए हैं? क्योंकि ये भविष्यवाणी बोली जा चुकी थी। और जब ये यहूदी लोग कन्फेस करेंगे, नहीं तब हकीकत में ये, ये स्टेप इस प्रकार होंगे। जब ये सीधा यहाँ पर यीशु पांव नहीं रख देंगे इस जगह पर आके, पर ये लोग यहाँ पर कन्फेस करेंगे क्योंकि इनके हाथ में ये बाजी नहीं रहेगी। और यीशु मसीह का आना होगा तब लिखा है कि सब लोग देखेंगे, पूरा उनका रिटर्न, उनका दूसरा आगमन विजिबल है। तब इन लोगों को जब ये दिखाई देंगे कि यीशु ये तो वो ही मसीहा है, तब ये लोग रोएंगे, पीटेंगे और नहीं आ, लिखा है कि वो कन्फेस करेंगे। आपको पता हो तो मत्ती रचित सुसमाचार 23वें अध्याय में कुछ बातें हैं आपके ध्यान में हम लाना चाहते हैं। मत्ती 23 आप निकालेंगे हम्म, और 37वीं आयत हम पढ़ते हैं, लिखा है, हे यरूशलेम, हे यरूशलेम, तू भविष्य वक्ताओं को मार डालता है और जो तेरे पास भेजे गए उन पर पथराव करता है। कितनी ही बार मैंने चाहा कि जैसे मुर्गी अपने बच्चों को अपने पंखों के नीचे इकट्ठा करती है, वैसे ही मैं भी तेरे बालकों को इकट्ठा कर लूं, परंतु तुमने न चाहा।
सालों से, हजारों सालों से मैंने चाहा है, पर तुमने नहीं चाहा है। मैं तो उसी समय तुम्हारे, तुम्हारा परमेश्वर था, पर तुमने नहीं चाहा। देखो तुम्हारा घर तुम्हारे लिए उजाड़ छोड़ा जाता है। लिखा है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि अब से जब तक तुम न कहोगे धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है, तब तक तुम मुझे फिर कभी न देखोगे। क्या लिखा है यह भविष्यवाणी? प्रभु यहां पर बोलता है ना, साफ साफ यहां पर प्रभु बोलता है कि तुम मुझे तब तक नहीं देखोगे जब तक तुम ये नहीं कहोगे कि धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है। और प्यारो, ये वो घड़ी होगी जब वो यीशु को पहचानेंगे, जब उनको पता चल चुका है, चल तो चुका ही है कि ये जिसको मसीहा समझते हैं तो मसीह विरोधी निकला, एंटी क्राइस्ट है। जो क्राइस्ट हकीकत में जो मसीहा है उसको तो हमने नकार दिया है। और वो कन्फेस करेंगे और तब ये बात ये बोलेंगे, तब लिखा है कि तुम मुझे फिर कभी ना देखोगे जब तक ये बात नहीं बोली जाएगी। और वहां पर ये बात बोली जाएगी कि धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है। हालेलुया। कहां पर वो देखेंगे? जहां पर यीशु को इन्होंने नकारा था, जैतून पर्वत पर। इसीलिए यीशु मसीह जैतून पर्वत पर आएंगे प्यारो। और इसीलिए जब वो पहले आगमन के समय में, जब नहीं आखिरी सप्ताह यीशु मसीह का था दुख सहन करने का, वो जो रविवार का समय था, खजूर की डालियों का जो वो नहीं, वो जो समय था वो 21 और 9 आप पढ़े, मत्ती 21 और 9 क्या लिखा है वहां पर? लिखा है, जो भीड़ आगे आगे जाती पीछे पीछे चली आती थी, पुकार पुकार कर कहती थी, दाऊद के संतान को होसाना, धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है, आकाश में होसाना। प्यारो, उस समय में कुछ लोगों ने तो स्वीकारा, पर फरीसियों ने नहीं स्वीकारा। एक भाग अभी हमने पढ़ा ना, एक भाग तो ऐसा ही कठोर रहेगा, उन्होंने नहीं स्वीकारा था। पर कुछ लोगों ने उस समय प्रभु के पहले आगमन के समय स्वीकारा था और ये बात बोली थी कि धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है। और यहाँ पर मत्ती 23 और 39 में प्रभु साफ बोल देते हैं उन फरीसियों के लिए विलाप करते हुए, रोते भी लगते प्रभु वहां पर बोलते कि मैं तुमसे कहता हूं कि अब से जब तक तुम न कहोगे कि धन्य है वह जो प्रभु के नाम से आता है, ये बात जब तक तुम्हारे मुंह से नहीं निकलेगी तब तक तुम मुझे फिर कभी नहीं देखोगे। और यहाँ पर ये बात इनके मुंह से निकलेगी और वो प्रभु को देखेंगे और प्रभु वहां पर पांव रखेंगे और वहां पर बड़ा भूकंप आएगा और प्रभु उनका, उन लोगों का बचाव करेगा। प्यारो, प्रकाशित वाक्य एक, सॉरी, प्रेरितों के काम एक और ग्यारह में लिखा है, जैसे नहीं, वहां पर यीशु मसीह का स्वर्गारोहण बताया गया है कि चेले वहां पर खड़े थे जैतून पर्वत पर, अंतिम समय वो जो था, यीशु मसीह का आखिरी दिन वो इस पृथ्वी पर जब स्वर्गारोहण उनका हुआ, बारह चेले उनके आसपास थे और उनके बीच से यीशु को वहां पर उठा लिया गया, लिखा है कि उठा लिया गया। और जब वो देख रहे थे तो दो स्वर्गदूत वहां पर आए और उन्होंने आकर उनको बताया कि जैसा उसको उठा लिया है वैसा ही वो वापिस आएगा। कहाँ पर? जैतून पर्वत पर। और यहाँ पर ये घटना यहाँ पर रिपीट हुई प्यारो। आखिरी जो चरण है, छठा सातवां चरण है, उसको देखकर हम पूरा करेंगे ये बाइबल अभ्यास। और इसके साथ और भी कुछ जुड़ा हुआ है वो हम नेक्स्ट देखेंगे। क्लोजिंग एक्ट है ये, ये आखिरी समाप्ति का जो समय है वो था यहोशाफात की तराई का समय। योएल नबी की किताब तीसरा अध्याय बारह से सत्रहवीं आयत पढ़े। क्या लिखा है? जाति जाति के लोग उभर कर चढ़ जाए और यहोशाफात की तराई में जाए, क्योंकि वहां मैं चारों ओर की सारी जातियों का न्याय करने को बैठूंगा। हंसुआ लगाओ क्योंकि खेत पक गया है, आओ दाख रौंदो क्योंकि हौज भर गया है, रसकुंड उमड़ने लगे क्योंकि उनकी बुराई बहुत बड़ी है, बहुत बड़ी है। दिखा है निपटारे की मतलब डिसीजन, न्याय चुका दे की तराई में भीड़ की भीड़ है, क्योंकि निपटारे की तराई में यहोवा का दिन निकट है। सूर्य और चंद्रमा अपना अपना प्रकाश न देंगे और न तारे चमकेंगे, और यहोवा सिय्योन से गरजेगा और यरूशलेम से बड़ा शब्द सुनाएगा, और आकाश और पृथ्वी थर थराएंगे, परंतु यहोवा अपनी प्रजा के लिए शरण स्थान और इस्राएलियों के लिए गढ़ ठहरेगा। क्या लिखा है? इन सब में यहोवा अपनी प्रजा के लिए शरण स्थान और इस्राएलियों के लिए गढ़ ठहरेगा। हालेलुया। कितना अद्भुत है प्यारो, हमारा परमेश्वर ऐसी भारी परिस्थितियों में भी अपने लोगों का बचाव करना जानता है। वो उसको पता है कि मेरे अपने कौन है। वो जिंदा परमेश्वर है प्यारो, कि धर्मियों को कैसे विपत्ति के बीच बचाए प्यारो। लिखा है आगे, वही हमारा परमेश्वर है और यरूशलेम पवित्र ठहरेगा और परदेशी उसमें से होकर फिर न जाने पाएंगे। ये, ये बिल्कुल क्लोजिंग एक्ट है। यहाँ पर वो लड़ाई पूरी होंगी और यहाँ पर इनकी मतलब इनकी बहुत भारी तबाही हो जाएँगी। जैसे हमने देखा कि नहीं 1600 स्टेडिया मतलब 100 कोस 200 माइल का जो डिस्टेंस है, पूरा लहू लुहान वो वो पूरा डिस्टेंस पूरा लहू लुहान हो जाएगा। पर ये लड़ाई नहीं, ये ये बहुत, ये इतने चरण चल रहे हैं, आपको क्या लगता है एक ही दिन में ये पूरा हो जाएगा क्या? ये लड़ाई लंबी कुछ कुछ समय या कुछ दिन हो सकते हैं इसमें, नहीं? It will take a long period of time कुछ कुछ पीरियड लग सकता है। ये एक ही समय की बात नहीं कि भाई बिजली गिरी और सब खत्म हो गया, पर इसमें ये बातें होगी प्यारो। पूरे फलस्तीन, पूरा फलस्तीन में लाशें ही लाशें होगी प्यारो। मत्ती चौबीस और अट्ठाईस में लिखा है, जहाँ लोथ होंगी वहाँ पर गिद्ध इकट्ठे होंगे। और आपको पता हो तो अभी जो आयत हमने उन्नीसवें अध्याय में पढ़ी कि स्वर्गदूत को सूर्य पर खड़े देखे उन्नीस और सत्रह में, और उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब पक्षियों से कहा, आओ परमेश्वर के बड़े भोज के लिए इकट्ठे हो जाओ, जिससे तुम राजाओं का मांस और सरदारों का मांस और सर्वशक और शक्तिमान पुरुषों का मांस और घोड़ों का और उनके सवारों का मांस और क्या स्वतंत्र, क्या दास, क्या छोटे, क्या बड़े, सब लोगों का मांस। मतलब इतनी सारी लाशें होगी वहाँ पर प्रभु इतने सारे पक्षियों को वहाँ पर लेकर आएगा कि वहाँ पर इन, ये बहुत श्रापित मौत है प्यारा, कि कोई दफनाने के लिए, इवन को लाश को उठाने के लिए भी कोई नहीं है, नहीं, पूरा मतलब कैसी भयानक, पूरी काफी समयों तक, लंबे समय तक वहाँ पर हो सकता है दुर्गंध फैली हुई हो, ऐसी परिस्थिति होगी प्यारा। दूसरा थेसलोनिकी दो और आठ में लिखा है कि उस एंटी क्राइस्ट का नाश भी ये समय में परमेश्वर लिखा है कि अपने मुँह की फूंक के मार, फूंक से मार डालेगा और अपने आगमन के तेज से उसको भस्म करेगा, वो भी नहीं बचेगा वहाँ पर। पर उसके लिए जो बात लिखी है यहाँ पर उन्नीसवीं आयत में लिखी है, प्रकाशित वाक्य उन्नीसवां अध्याय और उन्नीसवीं, बीसवीं और इक्कीसवीं आयत, ये तीनों आयत हम पढ़कर पूरा करेंगे। फिर मैंने उस पशु और पृथ्वी के राजाओं और उनकी सेनाओं को उस घोड़े के सवार और मतलब यीशु मसीह और उसकी सेना से लड़ने के लिए इकट्ठे देखा। वह पशु और उसके साथ वह झूठा भविष्यवक्ता पकड़ा गया। पशु कौन है? पशु एंटी क्राइस्ट और झूठा भविष्यवक्ता पकड़ा गया। अभी तीसरा नहीं है, शैतान की बात नहीं है, उसका बीसवें अध्याय में आता है। ये पकड़ा गया और जिसने उसके सामने ऐसे चिन्ह दिखाए थे जिनके द्वारा उसने उनको परमाया था, जिन पर मतलब इन सबको क्या हुआ, ये दोनों जीते जी उस आग की झील में जो गंधक से जलती है डाले गए, जीते जी वैसे ही।
उनको गंधक और आग की झील में उनको डाला गया। तो ये वो अंत है इनका। हरमगिदोन की लड़ाई इस प्रकार अंत होगी प्यारो। आ, कुछ बातें हैं जो हम नेक्स्ट सीखेंगे कि यीशु मसीह के साथ ये लोग कौन है भाई, उसकी सेना में कौन है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई स्वर्गदूत होंगे या ये लोग होंगे वो होंगे, पर ये है कौन? नहीं, तो उसके बारे में हम नेक्स्ट बाइबल स्टडी में देखेंगे। यहाँ पर हम इस बाइबल अभ्यास को पूरा करते हैं। आज लेट शुरू हुआ है और हमने लेट पूरा किया है, पर यहाँ तक आप सभी लोग जुड़े हो, हम प्रभु का बहुत आभार मानते हैं कि परमेश्वर हमारे साथ इन बातों को सिखा रहा है, समझा रहा है कि नहीं प्रभु इस अरमगिदोन की लड़ाई के द्वारा एक मैसेज हमारे सामने ला रहा है, और वो तो ये है कि वो वचनों को पूरा करने वाला है, अपने लोगों का बचाव करने वाला है, अपने लोगों को भारी मुसीबत में, तकलीफों में हो या कैसी भी अवस्था में हो, पर उनके बीच में भी परमेश्वर अपने लोगों को, उन पर विश्वास किए हुए लोगों का ख्याल रखता है और उनको संभालता है। आपको लगता है कि बाहर बहुत भयानक परिस्थितियां आकार ले रही है, परिस्थितियां बद से बदतर होती जा रही है, पर अगर आप यीशु की शरण में हो तो यीशु आपका प्रभु आपकी रखवाली करता है प्यारों, आपकी हर परिस्थिति में आपका ख्याल रखेगा वो। विश्वास की जरूरत है प्यारो हमें उनकी प्रॉमिसेस पर, उनके वायदों पर। आइए प्रार्थना करते हैं, अपने मस्तकों को झुकाएंगे। प्रभु जी हम धन्यवाद करते हैं, फिर से आपने यह अवसर दिया कि हम इन अंतिम घटनाओं के बारे में सीख पाए, समझ पाए कि ये है क्या। प्रभु बहुत कुछ समझ नहीं पा रहे थे, पर प्रभु आपने हमें समझाया कि ये, ये एक, ये एक अद्भुत और अलौकिक अद्भुत प्रभु तेरे वचनों की पूर्णाहुति का समय है ये। और हम देख रहे हैं प्रभु कि संसार में ये आपके वचनों को पूरा होते हुए कि आपका आना निकट है प्रभु। प्रभु हम, हम धन्यवाद करते हैं प्रभु कि आप हमें तैयार करने के लिए हर वो प्रयास कर रहे हो जिससे हम उस समय तैयार रह सके जिस समय तू हमें लेने आने वाला है। प्रभु हम आभारी है प्रभु कि इन अंतिम घटनाओं के बारे में आपने हमें बहुत सारी बातें सिखाई और समझाई भी है। बहुत कुछ ऐसी बातें होगी जो शायद हमें अभी भी समझ में ना आई हो, पर प्रभु पवित्र आत्मा हम विश्वास रखते हैं कि तू हर एक बातों को प्रकट करेगा।
तू कुछ भी अंधेरे में नहीं रखता है, तेरे भक्तों के आगे सारे मर्म को तू खोलता है प्रभु। और जरूर जो भी बातें नहीं समझ में आई है तो समझ देगा, तो हमें बुद्धि देगा कि हम और भी गहराई से उसको समझ पाए। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं आने वाले अभ्यासों को भी और भी आप आशीषित करें और आपकी महिमा ले, ये प्रार्थना हम करते पिता। यीशु मसीह के बड़े पाक और पवित्र नाम में हमारी ये दुआ मांगते हैं, इसे कबूल करें यीशु के नाम, आमीन।